गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, ई पाठशाला में आज फिर आपके सामने कक्षा छः की व्याकरण की पाठ्य पुस्तिका आराध्या व्याकरण के पाठ तीन शब्द विचार को लेकर प्रस्तुत हुए हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से पाठ के अंतर्गत आए अभ्यास कार्य और उनसे संबंधित प्रश्नोत्तरों के विषय में पढ़ेंगे और उनका अर्थ जानेंगे, याद करेंगे। आइए सर्वप्रथम अभ्यास क्या अभ्यास कार्य में पहला अभ्यास कार्य जो आपके मोबाइल के स्क्रीन के सामने दिखाई दे रहा होगा, उपयुक्त शब्द चुनकर रिक्त स्थान भरिए। <coughs> पहला है, वे शब्द जो देश की विभिन्न बोलियों द्वारा हिंदी में स्थान पा गए हैं शब्द कहलाते हैं। दो विकल्प दिए हैं, देशज और विदेशी। इसमें एक विकल्प सही है। पाठ के अंतर्गत आपको बताया गया था कि जो अपने देश के अंदर भाषा में प्रयुक्त होने वाले शब्द देशज शब्द कहलाते हैं। आम बोलचाल की भाषा में कुछ ऐसे शब्दों का निर्माण हुआ है और वह हिंदी भाषा में प्रयोग किए जाने लगे हैं। ऐसे शब्दों को हम देशज शब्द कहते हैं। तो यहाँ पर सही उत्तर वे शब्द जो देश की विभिन्न बोलियों द्वारा हिंदी में स्थान पा गए हैं देशज शब्द कहलाते हैं। तो यहाँ देशज सही होगा, देशज रिक्त स्थान में भरा जाएगा। दूसरा प्रश्न है, संस्कृत से हिंदी में अपरिवर्तित रूप आए शब्द हैं कहलाते हैं तत्सम या तद्भव। तो आपको बताया गया था कि संस्कृत के वे मूल शब्द जो बिना किसी परिवर्तन के सीधे हिंदी भाषा में आत्मसात कर लिए गए हैं या स्वीकार कर लिए गए हैं, ऐसे शब्दों को हम तत्सम शब्द कहते हैं। तो इसका सही उत्तर तत्सम शब्द होगा, तद्भव गलत है।
अगला है <clears throat> विलोम शब्द परस्पर अर्थ वाले शब्द होते हैं, समान या उल्टे। तो विलोम शब्द अर्थात विपरीत अर्थ देना, विपरीत अर्थ वाले, उल्टे अर्थ वाले, जैसे दिन का रात, अर्थ एकदम उल्टा हो, ऐसे शब्दों को विलोम शब्द कहते हैं। तो विलोम शब्द परस्पर उल्टे अर्थ वाले शब्द होते हैं। चौथा नंबर है, पर्यायवाची शब्दों के अर्थ में समानता पाई जाती है। पर्यायवाची शब्दों के अर्थ में पाई जाती है समानता या असमानता। तो पर्यायवाची शब्द जब पढ़ाए गए थे तब आपको बताया गया था कि पर्यायवाची शब्द वे शब्द होते हैं जो समरूपता प्रदर्शित करते हैं, उनके अर्थों में समानता प्रतीत होती है, कुछ आंशिक परिवर्तन अवश्य होता है उनके अर्थों में, लेकिन अर्थ उनका समान रूप से एक ही होता है। ऐसे शब्दों को पर्यायवाची शब्द कहते हैं। <coughs> तो यहाँ पर सही शब्द समानता होगा। पांचवा है, अनेकार्थी शब्द भिन्न भिन्न परिस्थितियों में अर्थ देते हैं। तो अनेकार्थी शब्द की परिभाषा बताई गई थी आप लोगों को कि ऐसे शब्द जो देखने में एक लगे लेकिन उनका अर्थ अलग-अलग होता है, परिस्थितियों में अलग-अलग अर्थ दें, ऐसे शब्दों को हम अनेकार्थी शब्द कहते हैं। जैसे उदाहरण के रूप में हार, हार का अर्थ है पराजय और गले का आभूषण। तो ये अनेकार्थी शब्द हुए। यहाँ पर भिन्न भिन्न परिस्थितियों के अनुसार भिन्न भिन्न अर्थ देते हैं, तो यहाँ उत्तर भिन्न सही होगा। खा नंबर है, सही विकल्प के सामने सही का निशान लगाना है। यहाँ तीन विकल्प दिए हैं और उन तीनों विकल्प में से एक विकल्प सही है, बाकी दो गलत हैं। तो हमें सही विकल्प का चुनना है और उस पर सही का निशान लगाना है। पहला है, इनमें से कौन सा शब्द योग रूढ़ है?
आ नंबर चारपाई, बा सेनापति, सा पति। तो योग रूढ़ की परिभाषा बताई गई थी कि वे शब्द जो यौगिक और रूढ़ शब्दों के योग से बनते हैं और उनका शाब्दिक अर्थ न निकलकर एक विशिष्ट अर्थ निकलता है, ऐसे शब्दों को हम योग रूढ़ शब्द कहते हैं। यहाँ पर चार पाई, चार पैर हैं अर्थात खाट। यहाँ पर खाट का एक शब्द अलग अर्थ निकल रहा है, अतः यह योग रूढ़ शब्द है। तो इसका सही उत्तर आ नंबर चारपाई सही होगा। खा नंबर, दूसरा नंबर, वर्णों का ऐसा मेल जिसका निश्चित अर्थ हो कहलाता है। वर्णों का ऐसा मेल जिसका निश्चित अर्थ हो कहलाता है। विकल्प के रूप में दिए हैं वर्ण, शब्द, अनुस्वार। तो शब्द की परिभाषा ही थी कि वर्णों का ऐसा समूह जो सार्थक अर्थ दे उसे शब्द कहते हैं। तो यहाँ पर शब्द सही होगा। तीसरा नंबर, जब सार्थक वर्ण समूह वाक्य या वाक्यांश का भाग बनता है तब वह कहलाता है। तो विकल्प के रूप में शब्द, वर्ण, पद, ये तीन विकल्प दिए हैं। इनमें से एक विकल्प आपका सही है। यहाँ पर आपको पाठ के अंतर्गत बताया गया था कि शब्द स्वतंत्र रूप से नहीं होते। जब शब्दों को एक वाक्य या वाक्यांश के रूप में प्रयोग किया जाता है तब वह पद कहलाते हैं। तो यहाँ तीसरा विकल्प सा नंबर पद इसका सही उत्तर होगा। चौथा, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द एकार्थी है? निम्नलिखित में से कौन सा शब्द एकार्थी है जो एक अर्थ देता है? तो जड़ बा रोटी सा फल। यहाँ पर एकार्थी शब्द अर्थात मूल शब्द कहलाते हैं वो। और जड़ का यहाँ पर दो अर्थ निकल रहा है, जड़ माने मूर्ख, जड़ माने पेड़ की जड़। फल का अर्थ भी दो निकल रहे हैं, फल एक खाने वाला फल, दूसरा परिणाम। लेकिन रोटी जो शब्द दिया है इसका सिर्फ एक ही अर्थ निकलता है, इसलिए यह विकल्प के रूप में रोटी सही उत्तर होगा।
पांचवा नंबर, इनमें से कौन सा शब्द रूढ़ है? तो रूढ़ शब्द की परिभाषा आप लोगों को पाठ के अंतर्गत बताई गई थी कि वह शब्द जो अपना मूल अर्थ दें, रूढ़ शब्द कहलाते हैं। यहाँ पर पानी, प्रतिदिन, निशाचर, तीन विकल्प दिए हैं। प्रतिदिन दो शब्दों से मिलकर बना है, ये यौगिक शब्द हो गया। निशाचर जो रात में टहलने वाले प्राणी होते हैं, उन्हें निशाचर कहते हैं। इसका सीधा अर्थ राक्षस से लगाया गया है, तो ये योग रूढ़ शब्द हो गया। अब रूढ़ शब्द पूछा गया है तो हमारा पहला विकल्प पानी ही सही है, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर पानी सत्य है, पानी में सही का निशान लगाया जाएगा। अब आपके <clears throat> स्क्रीन में आगे अभ्यास कार्य में निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। यहाँ पर कुछ प्रश्न दिए गए हैं जिनके उत्तर हमें लिखने हैं। छात्रों से अपेक्षा है कि प्रस्तुत जो प्रश्न हैं इनको स्क्रीनशॉट कर कॉपी पर इनके उत्तर लिखें और <clears throat> ग्रुप के माध्यम से आप पर्सनल नंबर पर गृह कार्य कंप्लीट करके, पूर्ण करके विषयाध्यापक से अपनी कॉपी को निरीक्षित करवाएँ। पहला प्रश्न है, विकारी और अविकारी शब्दों से आप क्या समझते हैं? कौन-कौन से शब्द विकारी व अविकारी होते हैं, लिखिए। तो अंत में पाठ के प्रयोग की दृष्टि से शब्दों के भेद बताए गए थे। दो भेद होते हैं, विकारी और अविकारी। विकारी शब्द वह शब्द जो वाक्य में प्रयोग करने पर लिंग, वचन, कारक और काल के आधार पर अपना रूप बदल लेते हैं, उन्हें विकारी शब्द कहते हैं। अविकारी शब्द जो शब्द वाक्य में प्रयोग करने पर लिंग, वचन, कारक के अनुसार किसी भी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं होता है, उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया ये विकारी शब्द होते हैं, जबकि क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक ये आपके अविकारी शब्द होते हैं। तो इनको आपको अपनी कॉपी पर लिखना है।
पिछले वीडियो में पूरे किताब की जो पृष्ठ हैं उनको दिखाए गए हैं। उन पृष्ठों में आपको छांट कर इनकी परिभाषाएँ लिखनी है। विकारी और अविकारी अभी आपको बताया गया। जो छात्र सुनकर लिख सकते हैं, वह सुनकर लिख लें और जो देखकर लिख सकते हैं तो वह पिछले वीडियो को देखें और परिभाषाएँ लिखें। दूसरा प्रश्न है, रूढ़ तथा यौगिक शब्दों में से क्या अभिप्राय है, सोदाहरण समझाइए। तो अभी आपको रूढ़ और यौगिक शब्दों दो की परिभाषाएँ इनमें लिखनी है। रूढ़ शब्द, जो शब्द किन्हीं अन्य शब्दों के योग से नहीं बनते, अपितु परंपरा से किसी विशेष अर्थ में प्रयुक्त होते रहे हैं, उन्हें रूढ़ शब्द कहते हैं। जो शब्द किन्हीं अन्य शब्दों के योग से नहीं बनते, अपितु परंपरा से किसी विशेष अर्थ में प्रयुक्त होते रहे हैं, उन्हें रूढ़ शब्द कहते हैं, जैसे मोर, तोता, रोटी, कमल आदि। इसी प्रकार यौगिक शब्द, जो शब्द अन्य शब्दों के योग से में बनते हैं, वह यौगिक शब्द कहलाते हैं। जो शब्द अन्य शब्दों के योग से बनते हैं, वे यौगिक शब्द कहलाते हैं, जैसे प्रतिदिन, सेनापति आदि। तो ये प्रश्न आपका द्वितीय प्रश्न पूर्ण हुआ। दोनों की परिभाषाएँ, रूढ़ और यौगिक की परिभाषाएँ दी गईं। उदाहरण के रूप में उनके उदाहरण भी समझाए गए। तीसरा प्रश्न है, रूढ़, योग रूढ़ शब्दों को सोदाहरण विस्तार समझाइए। तो योग रूढ़ की परिभाषा लिखते हुए उनके उदाहरण देने हैं इस प्रश्न में। तो योग रूढ़ शब्द कौन से होते हैं? योग रूढ़ दो शब्दों के मेल से बना है। योग रूढ़ दो शब्दों के मेल से बना है।
अर्थात ऐसे शब्द जिसमें दो शब्द आपस में मिले हुए हों, उन्हें रूढ़ शब्द कहते हैं। और ये शब्द समान अर्थ को न प्रकट करके विशेष अर्थ को प्रकट करते हैं। जैसे पंकज पंकज का अर्थ कीचड़ कीचड़ में जन्मा हुआ, और यहाँ पर इसका विशेष अर्थ कमल के रूप में रूढ़ हो गया है। तो ये योग रूढ़ की परिभाषा हुई। एक बार पुनः सुन लें। दो शब्द आपस में मिलकर एक निश्चित, एक नए शब्द का निर्माण करें और वह शब्द समान अर्थ को न प्रकट कर एक विशेष अर्थ प्रदान करे, ऐसे शब्दों को योग रूढ़ शब्द कहते हैं। जैसे पंकज, चारपाई, निशाचर आदि। तो इस प्रकार आपके ये तीन प्रश्न पूर्ण हुए। चौथा और अंतिम प्रश्न है, <clears throat> तत्सम और तद्भव शब्दों को सोदाहरण समझाइए। तो पाठ के अंतर्गत आपको तत्सम और तद्भव की परिभाषा बताई गई थी। एक बार पुनः प्रश्नोत्तर के रूप में सुने, जिससे पाठ का पुनराभ्यास भी हो जाएगा और आपका प्रश्न भी कंप्लीट हो जाएगा। <clears throat> तत्सम, वे संस्कृत के मूल शब्द जिन्हें हम हिंदी भाषा में बिना किसी परिवर्तन के प्रयोग में लाते हैं, उन्हें हम तत्सम शब्द कहते हैं, जैसे अग्नि, हस्त, मुख आदि। जबकि तद्भव शब्द तद्भव शब्द वे संस्कृत के मूल शब्द जिनमें कुछ आंशिक परिवर्तन के उपरांत हिंदी भाषा में प्रयोग किए जाने लगे, वह तद्भव शब्द कहलाते हैं। जैसे हाथ, मुंह, आग आदि। इस प्रकार ये आपके चारों प्रश्न पूर्ण हुए। अब घा नंबर जो स्क्रीन में आपके दिखाई दे रहा है, यौगिक शब्द, <clears throat> विदेशी शब्द, विकारी शब्द, अविकारी शब्द, तत्सम शब्द, रूढ़ शब्द, योग रूढ़ शब्द, ये जो सात आपके शब्द दिए गए हैं, इनके तीन तीन उदाहरण लिखने हैं और मोबाइल की स्क्रीन में इनके उदाहरण हमारे द्वारा लिख दिए गए हैं, उनको आप याद करें क्योंकि परीक्षा में इसी से संबंधित प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि विकारी शब्द के दो उदाहरण दीजिए, तत्सम शब्दों के उदाहरण दीजिए और योग रूढ़ शब्द कौन कौन से हैं, इस तरह से प्रश्नों को पूछा जा सकता है। अतः इन सबको आपको याद करना है। पाठ से संबंधित किसी भी समस्या है तो किसी को समस्या है तो उसके समाधान के लिए आप फ़ोन करें और फ़ोन से अपनी समस्या का समाधान प्राप्त करें। तो इस प्रकार आपका फ़र्स्ट मंथली कोर्स जो तीन चैप्टर हैं वो पूर्ण हुए। परीक्षा की दृष्टि से यही तीनों पाठ आपके पाठ्यक्रम में आएँगे, पाठ एक से पाठ तीन तक। इसलिए सभी छात्रों को तीनों पाठ के जो अभ्यासकार हैं, प्रश्नोत्तर हैं, उन्हें अपनी कॉपी पर पूर्ण करना है और तत्पश्चात उन्हें याद करना है। कार्य पूरा होने के उपरांत आप अपनी नोटबुक के फ़ोटो खींचकर हमारे व्यक्तिगत नंबर जो व्हाट्सएप में चल रहा है उसमें प्रेषित करें, जिससे हम आपकी कॉपी का निरीक्षण कर सकें और उसमें जो भी अशुद्धियाँ हैं उन्हें दूर करवा सकें। धन्यवाद।